नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel kidney treatment without dialysis में, जहां हम आपको किडनी खराबी और किडनी से जुड़े आयुर्वेदिक उपचार की जानकारी देते हैं। ऐसे ही आज हम आपको बहुत ही ज़रूरी जानकारी देने वाले हैं, जिसमें आज हम आपको बताएंगे कि KFT की रिपोर्ट को कैसे पढ़ा जा सकता है। इसलिए हमारे वीडियो को पूरा देखें, वो भी बिना स्किप किए हुए। अपने विषय पर आगे बात करेंगे, लेकिन इससे पहले जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वह जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए बढ़ते हैं अपने विषय पर और जानते हैं आप अपनी KFT report कैसे पढ़ सकते हैं। सबसे पहले जानते हैं KFT का मतलब क्या होता है। KFT का मतलब होता है kidney function test, यानी कि आपकी किडनी कितने प्रतिशत अपना काम कर रही है, आपको इस बारे में जानकारी मिलती है इस रिपोर्ट से। लेकिन कई लोगों को रिपोर्ट समझ नहीं आती और ये स्वाभाविक भी है क्योंकि वह डॉक्टर तो है नहीं। और हाँ, आप अपनी KFT reports में कुछ बातों को देखकर इस बात को जरूर समझ सकते हैं कि आपकी किडनी में खराबी की संभावना है या नहीं, और इसके लिए क्या आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है या नहीं। KFT के बारे में हम बाद में बात करेंगे, लेकिन इससे पहले जानते हैं किडनी के फंक्शंस के बारे में। लेकिन इससे पहले जानते हैं किडनी के फंक्शंस के बारे में कुछ ज़रूरी जानकारी। किडनी का काम आपके ब्लड को साफ करने का होता है, जिसमें आपकी किडनी शरीर में जमा टॉक्सिन्स को urine के माध्यम से बाहर करने का काम करती है। किडनी जब सही तरह से अपना काम करती है तो आपको urine से जुड़ी कोई तकलीफ नहीं होती, साथ ही आपका शरीर भी स्वस्थ रहता है। आपको बता दें कि किडनी फंक्शन आपके urine फंक्शन से जुड़ा हुआ होता है, यानी कि जब आपकी किडनी अपने काम को ठीक तरह से करती है तो इससे आपका यूरिनरी फंक्शन भी ठीक रहता है। अगर बात करें कि KFT में आपको किस बात की जानकारी मिलती है, तो KFT में ब्लड और urine दोनों चीज़ों की जांच होती है, जिसमें इस बात का पता चलता है कि आपके ब्लड में या आपके urine में टॉक्सिन्स की कितनी मात्रा है। किडनी में खराबी तब आती है जब आपके urine से ज़्यादा आपके ब्लड में टॉक्सिन्स की मात्रा बढ़ जाती है, तो इससे आपका ब्लड खराब हो जाता है। और जब ऐसा खराब ब्लड आपके शरीर में बहता है तो ऐसे ब्लड को छानते समय आपकी किडनी के नेफ्रॉन्स डैमेज होने लगते हैं, जिससे आपकी किडनी में खराबी होती है। इतना ही नहीं, ऐसा ब्लड आपके हार्ट तक पहुंचता है, तब आपका हार्ट इसको सही तरह से पंप नहीं कर पाता, जिससे आपको हार्ट अटैक आने की संभावनाएं अधिक हो जाती हैं। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि KFT करवाने की ज़रूरत क्यों होती है। अब जानते हैं कि आप अपनी KFT reports में किन चीज़ों को देखें और उन्हें समझें, जिसके बाद आपको इस बात की जानकारी हो कि आपकी किडनी अपना काम सही तरह से कर रही है या नहीं।
सबसे पहले आप अपनी रिपोर्ट्स में creatinine के स्तर की जांच करें। creatinine आपके शरीर में जमा टॉक्सिन होता है जो आपकी किडनी के काम में दबाव डालता है। जब creatinine का स्तर आपके ब्लड में बढ़ जाता है तब आपकी किडनी में खराबी होने की संभावनाएं अधिक हो जाती हैं। सामान्यतः ब्लड में creatinine का स्तर 0.6 से 1.2 पर डेसीलीटर होना चाहिए, लेकिन जब रिपोर्ट में आपको ब्लड में creatinine का स्तर इससे अधिक दिखाई दे तो आपको इस बात को अनदेखा ना करते हुए तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। दूसरा है blood urea नाइट्रोजन, जिसको बन कहा जाता है। आपके ब्लड में यूरिया की सामान्य रेंज 7 टू 20 मिलीलीटर पर डेसीलीटर होनी चाहिए। अगर आपकी रिपोर्ट्स में बन यानी कि blood urea नाइट्रोजन की रेंज इससे अधिक हो तो समझ लीजिए कि आपकी किडनी में कुछ दिक्कत है, जिसके लिए आपको तुरंत ही डॉक्टर से मिलना चाहिए और उचित इलाज लेना चाहिए। तीसरा है शरीर में इलेक्ट्रोलाइट का बढ़ना। आपके शरीर में विटामिन्स और मिनरल्स की मात्रा आपके शरीर को स्वस्थ रखती है, लेकिन सिर्फ तब तक जब तक आपके शरीर में इन चीज़ों की मात्रा सामान्य रेंज में रहे। अगर इन इलेक्ट्रोलाइट्स की रेंज यानी कि विटामिन्स और मिनरल्स की रेंज अधिक हो जाए तो ये आपके शरीर के लिए हानिकारक हो सकते हैं, यानी कि protein, calcium, sodium, carbonate, phosphorus और कार्बोहाइड्रेट, इन चीज़ों की मात्रा सामान्य रहनी चाहिए, क्योंकि शरीर में इन सभी की अधिक मात्रा ही creatinine का निर्माण कर सकती है। इसके अलावा यूरिक एसिड का बढ़ना भी आपकी किडनी की खराबी का एक कारण बन सकता है। शरीर में बढ़ा हुआ यूरिक एसिड किडनी स्टोन का कारण बन सकता है, जिसके लिए जरूरी है कि आप अपनी डाइट का खास ध्यान रखें। अपनी डाइट में ऐसी चीज़ों का सेवन कम करें जिसमें प्यूरिन की मात्रा अधिक हो। पर यूरिक एसिड बढ़ने की स्थिति में आप सबसे पहले डॉक्टर से मिलें और उनके कहे अनुसार ही अपनी डाइट में बदलाव करें। इसके साथ ही आपको जीएफआर पर भी ध्यान देना होगा। जीएफआर का मतलब होता है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, जिसमें आपको इस बात की जानकारी मिलती है कि आपकी किडनी आपके ब्लड को कितने प्रतिशत साफ कर पा रही है। तो ये हैं कुछ खास पॉइंट्स जिससे आप अपनी KFT report को पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं, और अपनी रिपोर्ट में दिखने वाले बदलाव के लिए आप डॉक्टर से मिलकर सही जानकारी ले सकते हैं। अगर आप अपनी किडनी को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो आप अपने जीवन में योग और आयुर्वेद को जरूर शामिल करें। इससे आपका स्वास्थ्य ठीक रहता है और आपकी किडनी भी सही ढंग से अपना काम करती है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप किडनी की किसी भी समस्या से परेशान हैं तो इसके लिए आप कर्मायुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। कर्मायुर्वेदा उपचार केंद्र में आपको किडनी से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान मिलता है। कर्मायुर्वेदा में कुशल डाइटिशियन मौजूद हैं जो किडनी के मरीजों को कौन सी डाइट लेनी सही है और कौन सी नहीं, इस बात को ध्यान में रखते हुए मरीज को सही आहार की जानकारी देते हैं।
अगर आप डायलिसिस और किडनी ट्रांसप्लांट की समस्या से दूर रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप कर्मा आयुर्वेदा उपचार केंद्र से संपर्क कर सकते हैं। कर्मा आयुर्वेदा से इलाज लेकर ये किडनी के मरीज कैसे स्वस्थ हुए, आइए सुनते हैं उनकी कहानी उन्हीं की जुबानी।
दोस्तों, आज हमारे साथ एक पेशेंट और जुड़े हैं, जानेंगे उनसे क्या क्या प्रॉब्लम्स, किस किस समस्याओं से जूझ रहे थे और कैसे कैसे उनको आराम हुआ है। क्या नाम है पेशेंट?
मेरा देखना शर्मा, नेपाल।
कहाँ के रहने वाले? नेपाल। नेपाल में कहाँ से?
नेपाल से धौलागिरी अंचल म्याग्दी बेनी।
क्या बताया आपने?
म्याग्दी बेनी।
मैक दिव्यानी, ये पोखरा के पास पड़ता है, पोखरा से आगे है, ठीक है।
पोखरा से आगे है। जी सर।
जब आए थे उस समय क्या क्या दिक्कत आ रही थी आपको देखना शर्मा?
मुझे जब ये आपके पास आया था तो मैंने एक्चुअली आपका ये यूट्यूब में बैठा मिला था मेरे को, यूट्यूब में सर्च करके देखा तो बाद में मैं उधर डायलिसिस करा रहा था, तीन महीने डायलिसिस किया, पहला हफ्ते में दो बार किया, बाद में हफ्ते में एक बार किया।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद जब आपका यूट्यूब में देखा, जब डायरेक्ट मैं आपके पास आया, आपके पास आ रहा था तो मेरा creatinine था ग्यारह पॉइंट सत्ताईस।
हम्म।
तो अभी तीन महीने रेगुलर दवा आपका लिया है। उसके बाद मेरे को इधर आने से पहले शरीर तो सुझाव नहीं था मेरा, उल्टी ज़्यादा हो रहा था और सांस लेने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी, घूम फिर में चलने में थोड़ा दिक्कत हो रहा था।
दवाइयों से पहले?
हाँ, दवाई से पहले।
अच्छा।
और कुछ भी खाता था तो उस टाइम वॉमिट होता था, उल्टी होता था।
वॉमिट होता था।
जी।